नमस्कार दर्शागेन, आमी पुर्षतम मास माहत्म्यको प्रभजन श्रिंखाला मचाऊं। अध्या येगारामा रिशी कन्या को आपने गल्दी का कारण महादेव बाटा पाध्पति प्राप्त होनी बर्दान पाये को विशेबहतु प्रस्तुत भएगा थिये। जोन हामिले हीजु प्रस्तुत गरेका थियों, आज अध्या बार को कथासार प्रस्तुत गर्दै छों। आउनोस यहरों तेस्पसी रिशी कन्याले क्ये गरिन तेस्पारेमा विवेचन भएकाचन क्ये करतों गति विदी करिये की रहेचन तेस्पकुरालाई मनन करूं यहरों। नविशार ने छेत्मा रिशी यहरों को सवालाई सम्भधन करते सुतर नामा पौराणीकले भने मैले तपाइनलाईल। रिशी कन्याले आपनू कारानले पायको दुखत सम्वन को विशेवथतु निविदन गरें और तवें के सुन्ना चाहान हों। तेशपशे रिशी यहरों ले शुतर नामा पौराणी समक्छे भने गुरुवर। महादेव अंतरध्यान होनो भए पसे ती रिशी कन्याले क्ये गरिन तेशलाई समेत सबिस्तार सुन्ना चाहान चों। रिशी यहरों को प्रश्ण सुन्याई पसे शुतर जिली अगी बद्री नारायनले नाराज जिलाई भन्नुबै को प्रस्चंग अस्वन गराहूं दै भने रिशेशर हरों तेशपशी रिशी कन्याको अबहत्ता जन्कारणीक भन्ना पोगे पोशा। बर्दान देर महादेव हिडे पसे रिशी कन्या बिलकमंद नमपरीनी के गरनी रा के न गरनी भन्नी सम्मक कुरा छोट्याउन सकीननी रा पानी बिनागो माँचो बनी छटपडाउन थालीनी। सट पढ़ी ना अद्धा पंदी नी अने कीशिम को चेका वड़ा बवलाई जऊतो चेहिं उनको अभास्ता हुँँँद। तेती बेला उनको अभास्ता तावा बाट उमकेको माचो भूंगरोमा परदा ज़स्ता हुँँच तेस्ता भाएको थिए। सुवाँ सुवाँ गर्दय केई समय विताईन लाम समय स्वक्प गरें तर विस्तार एकड़े अगने को ज्वाला बर्दय गए रहा पूरा शरीर तथाऊन थालें उनी बावलाई जाती वनेरा घ्रोईन कराईन तर सुन्ने कोई थे रहा इसो तकोई सुन्ने मिली हाले पनी अग्षले केगा न सकतेर महादेव को परदय को अगाड़ी का सुके लागी सुक रचिंताले गर्दा विस्तार ए उनको सरीर सुके रहा डणे लागनी ले जलेका रुक रपाद र लहरा जास्ते हुन पुगिय। तई पनी कथाई सुक रचिंता विस्तारो फ्यला पारिनन लाम समय समय उनको अबस्ता तेस्ताई रायो। एति कैमा एक दिन दुलोमा पसेगो मुश्वलाई, सर्पले समाते जस्ताई, उनलाई पनी काल ले समातेओ, र समसाल साडेरा मिर्ति लोगतिरा लागे। तेती वेला उनको उमेतर तेती बड़ी भयको थे ना, ताई पनी सोग ले करदाई एति ठूलो रोगले गाजो कि चाडईने उनलाई काल भगवान को प्यारो बन्न कर लायो। मानिसला चिन्ता बन्न ठुलो रोग अरको खुदाई ना, चिन्ता बने को तो तेस्तो बोध बुते हो, जसले मसान गाटो आगो बनेरा येती बड़ी पल्चा कि कती बेला भस्म पार्चा पत्ताई होंदे। बनेंचा चिताले मरे बशी मात्र जलाऊू छा, तो चिन्ता रुपी रोग लेता जियूंदे जलायर बस्म बनाऊुचा। जशरी बर्षारी तुमा आकास मा बिजुली चम्के रा आकास मा बिलाऊंच, ती कन्यापने आश्रम में जन्मेन, आश्रम में होरकिन रा आश्रम में बिलाइन। तेती निवेला दुर्वत नामगा राजाले संतान प्राप्ती का निवती एग्ये गरेगा थिए। शोई एग्ये कुण्डबाट उनले और को जन्मली एदेवी यस्तो कुरा सुन्दा आश्रे लागन सक्छा, कते अग्नी कुण्डबाट पनी मानिस को जन्म होंच, भनी लागन पनी सक्छा। तर कुरू कि हो बने यो भने को प्रतीक हो, रिशी मिने हरू बिम्बम मा बोल्चन अग्ये कुण्डबाट प्रक्रितिको तेस्तो प्रयोक साल हो, जसको बिरासत आदमेक तेस्टाटिव ब्यवी प्रसंगले धान्दे आयको छा। अरको सब्दमा भन्नोपर्दा मानिस को गरभा सय आफई पनी एग्ये बा अगने कुण्डबंदा कम छाई ना। गुनेशक्ट उन्यों ले एसाई अर्था मानाई पो बोले का हुन की जेवोस ती रिशी कन्या दुर्बात आज्या को एग्ये कुण्डबाट उत्पन्न होना पुगिन। जुन पसिगार द्रवपदी को नामले प्रसिद्ध वें। जुन कन्या पूरव जन्मा मा मेधाबी रिशी की छोरी को नामले प्रसिद्ध थीन। तीने कन्या अर्को जन्ममां पांचाली को नामले प्रसिद्ध हुना पुगिन जसले अर्जुनले सर्त अनुसार मत्से भेदन गरी स्वेंबर मंडब बटाले आएका थी। उनले पूर्व जन्ममां पांच पटक पति पाउं भनेर महादेव सित भर्दान मागे किले स्वोई अनुसार पांडब भरु पति हुना पुगिका हुन। उनले अर्जुनले ठुला ठुला राजाहरुला जितेर स्वेंबर मंडब बटाले रायेका थी। आश्रममा आउधा कुंती माता कुंती पांडब भरुका माता कुंती भित्र कुणे काम मां ब्यस्त थी। आउधा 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 आमा कुंतीला नदेखेर अर्जुनले बायर वाटे भने। माता जी हेरनोस्त, बाइर आरे हेरनोस्त, मैं रेकेले आये काचू। मात आकुंतेले वास्तभईक्ता विचारै नगरी भित्रभाठ ही भनि दिन, ठेकज़बाबू जेलले आका भैवनी पाँचाय भाइले भाइले बाडेर लेनु, पाँचाय भाइले भाइले भग्गरनु भन्नेकेशिमको आमाले वित्रवाट बचन दिन आमाको आग्यां तेस्तोवए। तेती वेला पित्री आग्यां तथा मात्री आग्यां ले धर्म सास्त्र तथा निती सास्त्र बंदा पनी माथी मानी ने चलन थियो। एई मात्री आग्या का कारण द्रवपदी पाजभाई को साजा हुना फुगे के थिन। यहां कुंतिता निमेत्त मात्र बन्न फुगे की हुन। प्रमुक कारण तो द्रवपदी को आपने कर्म थियो। मानिजले पुर्वजनमा जे गरिक हुन्च, तेसे को प्रतिफल एस जन्ममा भगनु पर्ने हुन्च। एस जन्ममा जे गरिये को हुन्च, तेईने औरको जन्ममा भगनु पर्ने हुन्च। एस शनातन निम हो। द्रब दिला पने तेस्ताई भाई को थियो, उनले पुर्व जन्मा मा जुन कर्म गरे की थिन एती वेला तेसाई ले भगनो परे को थियो उनको कर्म संस्कार के कार्ण दिभ्य जन्मा भाईर पने जीबन मा पटक पटक दुख पाउनों परे को था दुशासन लेतास भारी सभामा निर्वस्त्रपार्ने प्रयासने गरें विश्मा थे सभामा महारती दोणा थे क्रिफाचारी जस्ताई गुरुरु थिये तर अत्यस्ता महापुरु अरु समेत यही मात्रे रहे सहयक गरना सकेनन दुशासन को विरोध मा एक सब्दपनी बोलन सखेनन वोले उनोन पूर्वजर्म मां पुर्सट्त्तम भगवान को अनाधर करी ये वननिको पुषद्तम भगवान के अनादर दियो हैं, पुषद्तम महीदा अनादर गर नोफंपने को पुषद्तम भगवाकवान के अनादर दियो पनी पुरुष्वत्तम मासको अनाधर के उपज दियू। भगवान आपना भक्त को अपहलना गरनी कसाई ला पनी मन पराउदाई ना। उनका निम्दिता स्वे माता लक्षमी भन्दा पनी भक्त प्यार होंचा। भगवान सबय साना सक्षन तरह आपना भक्त ले दुख पा का थे सवा मां द्रपवदी को अस्मिता रक्ष्या गरने काम किष्णा ले गरे का थे पच्छी मात्र आयर। नायवी शार्ने चत्रमा सुता नामा पौराणिक भन्दे होंचा। एसरी भगवान किष्णा ले पांडब भरलाई द्रपवदी को पुर्वत जन्मको प्रसंगा बताए रा। आउदो पुर्षत्तम मैनामा पुर्षत्तम भगवान को उपासन गरने सल्ला निदै भने। एदी एसो गर्यों भने मात्र, बार बर्षगो बनवास रो एक बर्षगो गुवतवास को अबदी पुरा गरी आम्रों राज्य फिरताव ले न सकने चो। वह न भने भने भन्न को हजोर नहीं हो बन्दै विदा गरे। क्रिष्णा इडे पची पांडा भरुले पुर्षत्तम मैना आउना साथ तन मन लगायर पुर्षत्तम भगवान को उपासन गरे, पुजा गरे। एसे को प्रभावले उनिहुर लाई भगवान को पूरा सोयोग प्राप्त वयो रभ इस पाई अगी सूरिय भंभवासमा जन्मेका राजा देड़ धन्वाले पनि पुर्षत्तम मास को उपासना गरेके कारन संधान्र संपत्ती प्राप्त गरे, बाचुजेर सुखस्चान्थी प्राप्त गरे, अन्तेम्हा वक्युट लोग प्राप्त गरेका, जाने अधिका प्रसांग ले निम्नानुसार दोईवटा संदेश दिना खोजे को देखिन चा पहलो संदेश यह हो कि प्राराप्त नभोगी शुखर नपाईने भायेकाले बविश्य विगार्ने बाद विग्रने काम गर्ना हो दाईना कि भाग्यान निर्वाण गर्ने को आप इले नहीं हो आपना कर्मा लेने बविश्य विए बाध्य बनाउनी यो वाग्या आप इले बनाउने हो गर्णा प्रारप्द नभोगी गना आभईले शोख नंपाउन भईको ना रामर्वकाम गर्ना हूँद ऐसी नभणी बनी प्रारप्द बीगरिने बनी भांच्य न भाग्यő बीगरिने हो भनी शंदेशाई, योदीयु अध्याकी प्रसंगले अबमान किस्टकों बने गर्णा हो दाया था अन्य तरत्प्रकून्ण को पाप वा zijn तामान सभस्टा गर्णा सब करसे देना आंजने और निझेए夢 में गर्णा हो देना रहीकर नहीं में प्रणों पत्रणा हो देनों पर देना ऊर्णा फेकद यो बने को उनियरको अपमान हो ज़ो अपमान कसै माथ हि denganine जुन किसिम को यड़ा प्रतिफल निशन च पाब्जन जन гор jak अप侪ह भनी कर चौahi तो वने कर्म को भल भण तो युज जन्म मात्र नसह आई और को जन्म समझ पनी पच्चयायी रहां जरहाग प्यर्व दिलागेें। और उनिए प्रसोत्तममा को अन्हे बेटीलो हा करें। विदायों न simplemente आते इस अजया दर्श्यमी कों आम आजाले विदा च्यांचू आश्त विदा दिनसे। नमस्कार